Hello friends, welcome to our channel. दोस्तों, हमारे द्वारा शुरू की गई Ancient History की सीरीज की ये इलेवेंथ वीडियो है। पिछली वीडियो में मैंने आपको मगध एम्पायर की डिफरेंट डिफरेंट डायनेस्टीज़ के बारे में बताया था और मौर्य शासक अशोक के बारे में भी हमने पढ़ लिया था। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको मौर्यन डायनेस्टी के एंड होने के रीजन्स के बारे में बताऊंगा। उसके बाद हम मगध की अदर डायनेस्टीज़ जैसे Shunga dynasty, Kanva dynasty, Satavahana dynasty, इनके बारे में जानेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेंगे और इसे शेयर भी करेंगे और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको अशोक के बारे में बताया था और अशोक की डेथ 232 बीसी में हुई थी। तो अशोक की डेथ के बाद उसका बेटा कुणाल नेक्स्ट एम्परर बना था, यानी अगला शासक बना। और कुणाल को बौद्ध ग्रंथों में धर्म विवर्धन भी कहा गया है। लेकिन कुणाल के शासनकाल में कुछ भी ऐसे इंसिडेंट नहीं हुए। कुणाल कहें या उसके बाद के जो भी अगले मौर्य शासक आए, उनकी, उनके शासनकाल में कुछ भी ऐसी घटनाएं नहीं हुई, इंसिडेंट नहीं हुए जिनका एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंस हो। तो ये हम इनके बारे में शॉर्ट में पढ़ेंगे। तो कुणाल के बाद संप्रति, दशरथ, शालिसुक और बृहदत्त अगले शासक बनते गए। यानी जो बृहदत्त था वो मौर्य डायनेस्टी का लास्ट एम्परर था। और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि मतलब मौर्य डायनेस्टी का नेक्स्ट, लास्ट एम्परर कौन था, तो बृहदत्त ही मौर्य डायनेस्टी का लास्ट एम्परर था। तो अब देखिए, यानी कि जो बृहदत्त था, इसके बाद जो मौर्यन डायनेस्टी थी ये समाप्त हो चुकी थी, एंड हो चुकी थी। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि मौर्यन डायनेस्टी समाप्त क्यों हो गई, यानी इसके पतन होने के क्या कारण थे। तो मौर्यन डायनेस्टी के एंड होने का जो पहला रीजन था वो ये था कि अशोक के बाद के जो अगले एम्परर बने, जैसे कुणाल था और दशरथ था, संप्रति था, साली शालिसुक था, बृहदत्त था, ये सभी इतने योग्य नहीं थे कि ये एडमिनिस्ट्रेशन चला जाए, चला पाएँ, जो प्रशासन था उसको अच्छे से चला पाएँ। तो इसी कारण क्या हुआ कि मौर्य शासन जो साम्राज्य था, एम्पायर था, वो कई छोटे-छोटे शासकों ने उसमें शासन करना शुरू कर दिया था, यानी टूट चुका था ये मौर्यन एम्पायर। और जो दूसरा रीजन था वो ये था कि जो मगध की राजधानी थी पाटलिपुत्र, और जो पाटलिपुत्र थी यहाँ से अन्य अन्य पूरे साम्राज्य में हर जगह तक शासन करना बहुत टफ था। अगर आप मैप में देखेंगे ये था पाटलिपुत्र और ये पूरा था मौर्यन एम्पायर। तो देखिए जो थर्ड रीजन था वो था डॉक्ट्राइन ऑफ अशोक, यानी कि जो अशोक के डॉक्ट्राइन थे, नीतियाँ थी, वो एक मौर्यन, जो मौर्यन एम्पायर था इसके एंड होने का कारण था। देखिए अशोक ने क्या करा था, जब कलिंग का युद्ध हुआ था उसके बाद उसने क्या फैसला लिया था कि वो अब दोबारा युद्ध नहीं लड़ेगा। तो इससे क्या हुआ कि जो राजा थे अन्य उसके साम्राज्य में, उन्होंने ये सोच लिया कि वो अलग राज्य बनाएंगे, क्योंकि अशोक तो युद्ध लड़ेगा नहीं। तो इस, इस कारण क्या हो गया कि मौर्य साम्राज्य बहुत छोटा हो गया। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि बृहदत्त मौर्य एम्पायर का लास्ट एम्परर था। तो बृहदत्त को उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने 185 बीसी में मार दिया था। तो यहीं से मगध में एक नए वंश शुंग वंश की शुरुआत हुई। तो चलिए अब जानते हैं पुष्यमित्र शुंग के बारे में, जिसने बृहदत्त को मार के शुंग वंश की स्थापना करी थी।
तो पुष्यमित्र शुंग सेनानी के नाम से शासन करता था और वो कट्टर ब्राह्मणवादी था। इसलिए यह भी कहा जाता है कि मौर्यन एम्पायर के बाद जो मगध था इसमें ब्राह्मण साम्राज्य स्थापित हुआ था। और जो हर्षचरित पुस्तक है जिसे बाणभट्ट ने लिखा है, इसमें पुष्यमित्र शुंग को अनार्य कहा गया है। पुष्यमित्र शुंग ने पाटलिपुत्र के बदले उज्जैनी को अपनी कैपिटल बनाया था, यानी अपनी राजधानी उज्जैनी को बनाया था। और ऐसा माना जाता है कि पुष्यमित्र शुंग ने दो बार अश्वमेध यज्ञ कराया था और उसके अश्वमेध यज्ञ के पुरोहित जो थे वो पतंजलि थे। और यह भी माना जाता है कि पुष्यमित्र शुंग बौद्ध विरोधी था, लेकिन फिर भी जो भरत भरहुत स्तूप है, बौद्ध धर्म का जो भरहुत स्तूप है, उसे बनाने का श्रेय भी पुष्यमित्र शुंग को ही दिया जाता है। पुष्यमित्र शुंग के बाद उसका बेटा अग्निमित्र नेक्स्ट एम्परर बना था। और अगर आपने कालिदास जी के ग्रंथों के बारे में पढ़ा होगा तो उनका एक ग्रंथ है जिसका नाम है मालविकाग्निमित्र। और जो मालविका मालविकाग्निमित्र ग्रंथ है ये जो अग्निमित्र है इसी की लाइफ पर बेस्ड है। और अग्निमित्र के बाद उसका बेटा वसुमित्र शासक बना था और वसुमित्र ने मिनांडर को हराया था। मिनांडर एक इंडो यूनानी शासक था और इंडो यूनानी शासकों के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो वसुमित्र के बाद वज्रमित्र, भागभ्रत और देवभूति अगले एम्परर बने थे। इसलिए जो देवभू देवभूति था ये शुंग डायनेस्टी का लास्ट एम्परर था। देखिए ये इनके बारे में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, जितना इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते जा रहा हूँ, बाकी का इनके बारे में इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आपको इतना ही जानने की ज़रूरत है एग्जाम के लिए, ठीक है। और देखिए जो ये भागभ्रत था इसी के समय शासनकाल में हेलियोडोर ने गरुड़ स्तंभ का स्थापित किया था। और जो गरुड़ स्तंभ है ये हिंदू धर्म से रिलेटेड पहला स्मारक है। तो ये ये थी शुंग डायनेस्टी और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको शुंग डायनेस्टी से जुड़ी सभी बातें समझ में आई होंगी। और अगर आपने आपको कहीं पे डाउट होता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो देखिए शुंग डायनेस्टी का जो लास्ट एम्परर था देवभूति, उसकी हत्या वसुदेव ने 75 बीसी में कर दी थी और यहीं से कण्व डायनेस्टी की शुरुआत हुई। यानी कि जो वसुदेव था ये कण्व डायनेस्टी का एम्परर था। इस डायनेस्टी में केवल चार ही शासक थे, वसुदेव, भूमिमित्र, नारायण और सुशर्मन। लेकिन इन सभी के शासन में कुछ भी ऐसे इंसिडेंट नहीं हुए जिन्हें हमें जानने की ज़रूरत है। तो देखिए जो ये सुशर्मन था, लास्ट एम्परर था जो कण्व डायनेस्टी का, उसकी हत्या भी थर्टी बीसी में सिमुक ने कर दी थी और यहीं से मगध में सातवाहन वंश की शुरुआत हुई, यानी सातवाहन डायनेस्टी की शुरुआत हुई। तो सातवाहन डायनेस्टी का पहला शासक तो सिमुक ही था और सातवाहन वंश को पुराणों में आंध्र मृत्यु या आंध्र भृत्य भी कहा गया है। सातवाहनों की राजधानी जीत थी जो वो प्रतिष्ठान थी, जो कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। और ये आपको पता भी होना चाहिए और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। तो देखिए सिमुक के बाद सातकर्णी सातवाहन वंश का नेक्स्ट एम्परर बना था। सातकर्णी इस डायनेस्टी का सबसे पहला महत्वपूर्ण शासक था और सातकर्णी के बारे में जानकारी नाना घाट इंस्क्रिप्शन से मिलती है, यानी कि जो नाना घाट का वो है अभिलेख है, उससे ही हमें सातकर्णी के बारे में जानकारी मिलती है। और पुराणों में सातकर्णी को कृष्ण का पुत्र भी कहा गया है।
सातकर्णी के बाद उसका बेटा हाल नेक्स्ट एम्परर बना था, जो कि एक महान कवि था और हाल ने गाथा सप्तशती नामक एक काव्य को भी लिखा था और ये काव्य प्राकृत भाषा में है। और हाल की जो राज्यसभा थी, इसमें गुणाढ्य नाम के एक कवि रहते थे और गुणाढ्य ने बृहत कथा नाम की एक बुक भी लिखी थी। हाल के बाद गौतमी पुत्र सातकर्णी अगला एम्परर बना था और सातवाहन डायनेस्टी का जो सबसे इम्पोर्टेंट एम्परर था वो गौतमी पुत्र सातकर्णी था। और गौतमी पुत्र सातकर्णी की जो सैन्य विजय थी, इसके बारे में जानकारियाँ नासिक के इंस्क्रिप्शन से मिलती है, यानी कि जो नासिक अभिलेख है वहाँ से हमें गौतमी पुत्र सातकर्णी के बारे में जानकारी मिलती है। और इस अभिलेख में उसे अद्वितीय ब्राह्मण भी कहा गया है। और गौतमी पुत्र सातकर्णी ने राजा राज वेंकट स्वामी विंध्य नरेश की उपाधि भी धारण की थी। गौतमी पुत्र सातकर्णी के बाद वशिष्ठी पुत्र पुलुमामी नेक्स्ट एम्परर बना था और उसे दक्षिणापथेश्वर भी कहा गया है। और इसके बाद यज्ञश्री सातकर्णी अगला शासक बना था। तो देखिए इन रूलर के जो नाम है, इनमें जो वर्ड है, इनका जो पहला वर्ड है, जैसे गौतमी गौतमी पुत्र है या वशिष्ठी पुत्र है, ये इनकी माँ के नाम पर है, क्योंकि इस वंश में राजाओं का नाम उनकी माँ के नाम पर रखने की प्रथा थी। और सातवाहन शासकों ने चांदी, तांबे, सीसा और ब्रॉन्ज, यानी कि यानी कि जैसे सिल्वर, कॉपर और लेड और ब्रॉन्ज, इनके भी सिक्के चलाए थे। ये अपना जो सिक्का बनाते थे इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ शीशे का करते थे और उसे उस शीशे को रोम से मंगाते थे। और ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि सातवाहन शासक थे जो, वो अपने शीशे किस किस मेटल से बनाते थे, तो वो शीशे से अपने सिक्के बनाते थे। और सात सबसे पहले ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा भी इन्हीं ने शुरू करी थी। सातवाहन शासकों ने रूरल एरिया में एडमिशन एडमिनिस्ट्रेशन का काम यानी प्रशासन का काम गोलमिक को सौंपा था। गोलमिक यानी कि एक पद है। और अगर आप अगर आप मैप में सातवाहन राज्य को देखें तो ये था सातवाहन राज्य। तो ऐसा भी कहा जाता है कि सातवाहन राज्य ने उत्तर और दक्षिण भारत के बीच में सेतु का काम किया था। तो दोस्तों ये थी सातवाहन डायनेस्टी और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सातवाहन डायनेस्टी भी समझ में आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है, नॉलेजेबल लगती है, तो इसे अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इंडो ग्रीक एम्परर्स के बारे में, यानी जो हिंद यूनानी शासक थे उनके बारे में और कुषाण वंश के बारे में। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।